एक खिलाडी के रूप में मैं चाहूंगा कि हर भारतिय स्वस्त और चुस्त रहे तंबाकु स्वास्त्य और तंदुरुस्ति को नुक्सान पहुचाता है सभी तंबाकु पदार खतरनाक और घातक है अगर आप स्वस्त और तंदुरुस्त रहना चाहते हैं तो तंबाकु से दूर रहे मैं रहता हूँ आपको भी रहना चाहिए आईए तंबाकु के सामने दीवार बनकर खड़े हो इस फिल्म के सभी पात्र काल्पनिक हैं और किसी भी समूदाय या व्यक्ति म्रत या जीविद किसी भी समानता के साथ कोई समानता नहीं है यदि कोई हो तो अंजाने में विशुद रूप से संयोग है यदि कोई बनकर तो यदू नहीं है झाल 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 बच्पन से सुना है सम्विधान में भी लिखा है कि भारत एक धर्व निर्पेक्ष राष्ट्र है और मैं इसी राष्ट्र का एक शहर हूँ जिसका नाम कभी महबबत नगर हुआ करता था और महबबत नगर में हर मजभब के और हर फिक्रे के लोग प्यार महबबत से मिल चुल कर रहा करते थे वो लोग सिर्फ एक ही धर्म जान दे थे इंसानियत और देश प्रेम भाई चारा इतना गहरा था कि शिवालयों की घंटियों में अजान सुनाई देती और इबादत गाहों में आरती की नाद लेकिन बदलते दोर बदलती सियासत और सिमटती इंसानियत की वजह से महबबत का नगर अब सिर्फ मुझफर नगर रह गया और फिर एक दिन कुछ ऐसा हुआ करें भाई जाए जाए मुझे चोड़ा जोड़ा मुझे हुआ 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 है यह लोग मुझे यहां से क्यों लेके आगए बेर्णवाग जैसे लेका थे फुपा लग गया है तुम्हारा है मुझसे कोई भूल हो गई है क्या भूल नहीं कर्तूद कर्तूद और ऐसे कर्तूद पर तो गोली से उड़ा दें स्वीट मैं पता नहीं तुझे यह आएवा कर्तूद देख अब जट्ते फैसला कर ले अंगुठा लावे है यह दू तेरा सर इस कोल्लू में अगर यह जबीन मैं ने तुम्हारे नाम कर दी तो मम लोग खाएंगे ब्रगवान के लिए माफ कर दो हम लोग ताबाब हो जाएंगे बरभाद हो जाएंगे तो ने लिए नी वैसे भी साल-दो साल बारिस ना होई तू पाशिक आगे मरेगा या गोली मार लेगा लेकिन मैं इसमें डसकत न लागवाने लाए है क्या है अब सबर कर ले तेरा ही इंतिजाम कर रहा हूं अरे बस भी कर बेटा इसा इसे पीटता रहेगा और इसकी साज निकल गई तो फिर क्या कर लेंगे हम धीम सिंका तुटता है ये आत पर तोड़ने से न माननेगा जिसके घर पर जवान लोंडिया बैठी हो उसे ऐसे मारा पिट्टा करते हैं क्या जाओ इसकी लोंडी को ठाक लाओ अब फेर वोही पत्तमी जी वाली भासा हमेशा ठालाओ कपड़े फाड़ दो रेप कर दो भाई जद से लेके आना ट्रेक् पर बिठा के रुक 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 बगवान के लिए रुक जाओ मैं तुम्हारे के हाँ चोड़ता हूं तुम्हारे पैर पड़ता हूं अब तो इने तेरे दस्तकत ही रोप सकता है मौन लाग तो एला है येलो लेगा सब्सक्राइ़ता है अटो अटो पिछे अटो पिछे अटो ना बहुत बुरा हुआ भाई बहुत बहला आदमी था महुनलाज मेरी बहुत इज़त करता था पर यह हुआ जह हुआ द ricamamraा चापते हो अच्छा बर। पाकिस्तान को कश्मीर चाहिए देदिया हिंदूस्तान ने और आपके जानकारी के लिए बता दूँ छे महिन ने पहले ही महुनलाल बचारा मुझे अपनी जमीन दे चुका कागजात दिखाऊं परधान है आप गाओं के जिम्मेदारी बनती है आपकी कुछ अरे ऐसे कैसे कोई भी आत्मत्या कर लेगा गाओं में ये हाथी वाले दांत हमें मत दिखाई हो जोधा सिंग मैं तुझे आज से नी जानता इतना ही पता है तो अप अपने मतालेगी पुलिस भी तो आपकी ही जेव में रहती है जोधा सिंग जी हमारी जेव की तरफ जहांकने की कोशिश मत करो गें सिंग जी हमारे पास तो और भी बहुत लंबी-लंबी जेव हैं चलिए पीछे डिये जानते हैं स्याना कवबा कहां बैठता है क्या बात अब सोच ले तू मेरी जेम में पड़ा है आजी हाँ पुलिस को इतना बड़ा थाड़ा चोटा पड़ रहा है क्यों किसी के जेम में रहेगी भाब भी परदान होके ऐसी बाते करो के तो काओ वाले क्या खाक इज़त करेंगे हमारी अरे चलो वई चलो चलो पुलिस आगे चलो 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 आगे बढ़े अरे जहां यह जोधा सहाब काट राख है जाने दो चलो चलो आगे बढ़ो अरे समझाइए सर इस पागल को जोधा सिंके ट्रक को रोक रहा है अरे नहीं नहीं वर्दी पहनी है चमक तो मारेगी थोड़ी महली होने दे अपने अपनायान पर आ जाहेगा कोई दिखना जाने इसे दिखा अपने बढ़े इच्छावाग रोक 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 तो देखने रहे हैं चेकिंग जल रही है किस बात की चेकिंग चल रही है अब तेरे को भी बोलना पड़ेगा किस बात की चेकिंग जानता नहीं है क्या मुझे तो अमित आप बच्चन है जो तुझे जानू मैं अमित आप बच्चन तो नहीं हो लेकिन तू चुलबुल पांडे बनने की कोशी ज़रूर कर रहा है अले क्या बात है क्या मुगतमा चला रख्या है सर मैं सिर्वेस से ये पूछ रहा हूं कि किस बात की चेकिंग चल रही है दरासल में हां के प्रधान भीम सिंग जिगा बेटाओं तो सलूट करूं तजे या तेरी आरती उतारूं और तेरा बाप प्राम मिनिस्टर है सवर से साम तक बहुत देखें ऐसे परधान भरधान चल लैसे दिखा आपने ट्यूटी पर शराप पी रखिये मैंने तो चाय बोली थी यह दारू ले आया क्या करूं दूना क्योंं है? वर क्यों? सबस्फेंट करवाया गा? लैसनतें ढका अरे लाइसन्स दिखा दे तो यह जो दिया था यह मेरी शादी का काड़ था क्या तू ने देखा इसने कुछ दिया और तूने देखा नहीं जाप लाइसन्स भी ना है तूकाटी के पेपर दिखा दे हैं लाइसन्स भी ना है गाटी के कागजाद भी ना है और उपर से पुलिस को कानू ज़ड़ रहा है अरे आदो इसकी गाड़ी जब्स कर ले जी आज इसको घर पाइदल जाने दो तूने उन्ड्यूटी इंस्पेक्टर पे हाथ उड़ाया है मैंने आथ उड़ाया उड़ाया क्या मैं चाहूं तो ओन्ड्यूटी शराप पिने पर आपकी वर्दी भी उतरवा सकता हूं लेकिन क्या है ना हमारे मुझफवर नगर में कुट्तों के पेट पे लातनी मारी जाती सर ये कुछ ज़्यादा ही कानून जाने है और ये न जाने है कि इसका अंजाम क्या होगा कि देख में तेरे लिए क्या लाया टाणाइंग ये इप अहां बाओ जी नमस्ते आजा जीता रहे बहुत देर लगा आदी आने में अरे बाओ जी आपको पता तो है रस्ते इतने टेड़े मेड़े आना ताइम लग गया अरे मेरा बेटा छोड़िये सब बैठ कैसे हो आप ये क्या हो गया तुझे क्या होगा दिल्ली में ठीक से खाना बिना नहीं खाता था क्या अरे देखो तो कितना धुबला पतला हो गया है तो जब गया था तो कॉंण सा दारा सिंग था यह ना आप है ना हमारे मा बेटे के बीच में कुछ मत बोला करो अरे आप दोनों फिर शुरू हो गए बेटा तु एक काम कर तु जल्दी से हाथ मों दोले मैं तेरे लिए देशीगी के घरमा घरम पराठे बनाती हूं सची बहुत भूग लग रही है चलो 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 अंदर चलते हैं और बेटा कैसा चल रहा है तेरा वो शूटिंग का कोर्स बस बाओ जी वो 500 मीटर रेंज का कोर्स तो कंप्लीट हो गया है अब तीन मेने बाद नैशनल से हैं उसी की चैंपेंशिप की तैयारी कर रहा हूं क्योंकि पार्टिसिपेट करने वाला हूं अब यहां आ गया तो तोड़ा यहां का भी धंदा देख जी बिल्कुल और अपने अर्जुन को देख तीन बार वर्ल चैंपियन बनके अपने देश का नाम रौशन कर चुका है अब मैं चाहूं कि आने माले उलम्पिक में तू भी निसानने बाजी का चैंपियन बने और अपने गाउं का अपन करूंगा ना बाओ जी बिल्कुल करूंगा अब अवसी मिया कहां गाया हुए यार भाई जान पंप ठीक करा रहे थे पंप ठीक करा रहे थे या कुछ और हाई आया कि अ आरे देव जी बाओ जी यह दूर बीन को अख्वों पर लगा कया देख रहा है भाई नहीं आए वो फसल देख रहा था पकर तयार हो गई है ऐसे समय में फसल को संभाल के रखना बहुत ज़रूरी है सिर्फ संभाल संभाल लियो कटाई की मत सोच लियो अबी जी बाओ जी अमा वसीम भी या एक बात बताव याद अपने गाव में ढंकी बस सुभीदा तो है ना फिर ये मेट्रो कब से चलने लगी अरे ट्रैक में लड़किया आपका हूमर भी गजब का देव भाई ये मेट्रो ना है तो ये तो सरकार की योजना है अच्छा मतलब सरकार भी अब द आपकार के लिए अच्छा उसी की प्रक्ति चल रही होगी बस तो ये काम कर चल सात्में चल मेरे अधा है अधा है दिखाई नहीं दिता है लगता है इसको सुनाई भी नहीं देता है ना जी क्या है न कि जब से इनको देखा है ना दिखाई देता है ना सुनाई देता है पत्तमीज हमारे पीची-पीची ग्यों आ रहे है आजी आप लोग मेरे आग आग के चल रहे हो अच्छा जादा स्मार्ट बनने की जरुरत ना है छोड़ो यार जाओ ना जी ना लेडीज व 사ष जी ओए तू तो इसी है यह किसी गाओ का यहां हूं आच्छा नाम यह पूर्ट नाम है मेरा लेकिन प्हरते आप मुझे देव बुला सकती हो गां इंग यह शायर में यह नहीं हैं बात करने की हई-ठू मने पैसे वैसे नहीं दिये अपनी मेनत से पाफ चति आया हुँ मेनत-खी न हमनुकल रहे हैं अच्छा फिर नाम बता अपना फिस्काम का नाम क्या है गाउं थो अच्छा फिता जी का नाम क्या है बढल रफीख सारा, इसे कुछ मठ बताना, बहुत चाल आगे अरे ये तो कोई अन्पर भी बता देगा, इसमें पड़े लिखे वाली क्या बात हो गई एक काम कर, अपना फोन नंबर बता, अंग्रिजी में 978-700-483 क्या बात है? तु चल लो, सारा, चल अब नंबर लिख लो, फटा पड़ भूल जाओंगा, मैं 978-7 क्यों नंबर दिया उसे? अब तुझे ना बार-बार फोन करके परिशान करता रेगा आइंदे इस बत्त में इसे बात करने के कोई जुरत नी है और क्या जुरुत थी उससे बात करने की? अरे मैंने कौन सा उससे असली नंबर दिया है? सारा इतनी भी बेकूप नहीं है कि किसी को भी अपना नंबर दे दे हलो, डार्डिंग, पहचाना? हलो, अरे ताओ घल्टी हो गई, रख रहा हूँ रख रहा हूँ फोन पैंगर, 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 ये कुण सी बाशा बोल रहा था? अच्छा, शेव गई मुझे, ठीक है, अब आएगा मजा हाँ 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 हमेंट जो आ था था पार अक्सकों आ यह सबहस्त्व ऑड़े कहा भाई किसके ख़्यालों में को या यार हम भी पता दें हम भी याद कर लेंगे होगी को शेयर की फिल लड़ी हां तो भाई उससे विली आता वो गाउं देख लेती और हम उससे देख लेते अच्छा जी अबे तुझे देखके गाउं की लड़की तो क्या बैस भी आना बोलेगी अच्छा जी मतलब गाउं बसा नहीं भिकारी पहले आगए अरे सुनना ये सब छोड़ ये बता तेरी बात बढ़ी कि न बढ़ी देख भाई पूछ रहा है तो साथ में चलना पड़ेगा उसके गाउं सोच ले बाई देख सुन जब भी चलना होना तो बस एक बार बता दियो भाई हम भी साथ चलेंगे हमने कौन सा पाप किया भाई अरे रुख जो यार कोई लड़ने वड़ने नहीं जाना है ना लड़की को उठाने जाना है बस देखने जा रहे हैं और टेंशिन की ले रहे हो मिलवा दूंका सबको बबलू रड़ी है ना एकदम कल मिलते हैं फिर करें इन से पूछ के देखे क्या अब हो चाचा यह रफीक मिया का मकान किदर है अधीच भाइल बज़ने बेच्टे लगरा है यह घानों भी कर्वियू लगरा है और तेरे पैरों पर लाग रहा है आई चाचा वो रफीक मिया रफीक मिया उनका घर अच्छा अच्छा रफीक मिया लेकिन बेटा रफीक मिया तो यहां पाँच है अब किसका घर उनको बोल रफीक खान रफीक खान का घर रफीक खान है ना रफीक खान अच्छा अच्छा रफीक खान लेकिन बेटा रफीक खान भी यहां तीन है अब कौन से रफीक खान अरे स सारा के अबू, सारा के अबू, पूछ, चाचा वो, सारा, सारा के अबू, अच्छा, सारा के अबू, लेकिन सारा के अबू भी यहां दो है, अब कौन सी सारा के, उनको बोल वो जो बुजुर्ग वाले हैं न, उनकी बात कर रहे हैं हम, चाचा वो, बुजुर्ग, अच्छा वो भुजर्ब वाले लेकिन बेटा उनका तो इंतकाल हो गया वो तो अल्ला को प्यारे हो गए ठंड़ा पिलाओं अरे ले भाई हो गया काम कैसे भाई यह बच्चा बताएगा बेटा इज़र जाके उदर जाके उदर अरे भाई घर तो यही है अरे भाई पुरा आगे ले ले लूँ जब जाना इस घर में है तो आगे क्यों लूँ भाई घर में जाना है मतलब अरे मरवाएगा क्या भाई बीतर ने चले गए ने तक कट के भार आउंगे अब तुम हस रहा है भाई जो दीवार देख रहा है ना इन पर अपने पोस्ट अच्छा पर मिलेगा कुम सुधा के अब फट्टू जिग्रा नाम जैसी कोई चीज है के नहीं तुछ में हां तु एक काम करियो अंदर जाते टाइम अपना दिमाग साइलेंट मोड पे रखि अ 상태 अषट्स मैं आश्म बालेमं चाचा वास्याओ्स सब खहरियत एक सेग्रेह बस सेओं बैटना वह आपकिए नहीं लेकिन आपकी नहीं भृशन देंडरें आतल अब अब चाचा क्या ए न हम लोग पड़े लिखे हैं तो कबाड़ी कैसे लग सकते हैं अब पड़े लिखे हो तो नौक़ी क्यो नहीं करते हैं कहा चाचा नौकरी अब नौकरी तो आज कर इन पोलिटीशन्स के भाशनों में गूम के रही ज़िए बस आपको तो पताई है हाँ, ये बात तो ठीक है, लेकिन मैंने तुम्हे पहले इस गाउं में देखा नहीं अबे, बैठ ना, बैट-बैट कबाड़ी बैठ नहीं, नहीं, वो, मुलोक ने नया-नया काम शरू किया है, नया-नया खुलना शरू किया है, कहां देखाऊगा आपने अच्छा-च्छा, तो कैसा जमान खरीदते हो, चच्छा, एक दम सस्ताव टिकाऊ, नहीं, चच्छा, वो, मैं देख रहा था, कि घर काफी अच्छा बना रखाया आपने अच्छा-च्छा, हाँ, तो बटे, एक ये है, और एक वो है हाँ, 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 चाचा, ये तो ठीक है, मैं, मैं कह रहा था कि कुछ और रखा है घर में, कुछ, मतलब इसके अलाबा, ये है हाँ, ये कुछ है कितने की है? अरे, कितने की क्या? तीसदार की ले लो, पूरे मोड़ना में ऐसी चीज नहीं मिलेगी दिखने में तो अच्छी है व्यूटिफुल है, जी तो क्या नगाओगा, बेटा? चाचा, इसका तो कुछ भी ले लो आप अरे, इसके लिए तो मैं खुद बिख जाओंगा अरे, चाचा, इसका मतलब है दिखने में अच्छी है तो नसल की भी अच्छी होगी अच्छी नसल? बहुत अच्छी नसल की है इसकी माँ तो इससे भी ज़्यादा खुम्जूरत है बिल्कुल होगी, बिल्कुल होगी बेटा जी अबू तीन कब चाय लाओ जी अबू चलो माँ दिखाता हूँ उसके तीस जार जादा नहीं माँगे मैंने ये उसकी माँ है माँ? किसकी माँ? हाँ, उसकी माँ है ये उसकी माँ है यहाँ चाचा आप भी अरे, पांच वक का नमाजी, मेरे यकीन भी करते आप बतलब आप ये कहना चाह रहे हो कि ये उसकी माँ है हाँ, हाँ, भई अरे, मैं ही तो लाया था इस जै मेरे सामने ही ते बैया ये है अरे, यार, मुझे नहीं लगता ठीक है ये चेमाल गोटा इसकी मुहपत को ऐसा उतारेगा कि जिन्दगी में कभी इस चोखट पर कदम नहीं रखेगा चाचा, तीन का टोटल कितना हुआ तीनो को मिला के पचास हजार दे दो पचास हजार तो इस वक्त हमारे पास नहीं है चाचा जी आप एक काम कीजिए आप अपना फोन नमबर दे दीजिए हम कॉल करके आजेंगे और अपना समान ले जाएंगे मेरा फोन तो खराब हो गया है मैं अपनी बेटी का नमबर दे देता हूँ जी जी कागज है पीपर देना ये लो बेटा नमबर नमबर की क्या सरुवत है अबू इन्हें ये तो कबाड़ी है गाओं में आते जाते रहते हैं सामान लेना हो तो घर पर आ जाएंगे ठीक है बात तो सही है ये अबू की है बिना शक्करवाली चाई लीजिये न अच्छी है चाई क्या लग रही है अच्छा पीले पीले फिर लगेगी भाई जैसे आया थे वैसे अगर जाना है न कब रखते और निकल ले अबे मोहबद की चाई है मोहबद से पीएंगे भाई ये मोहबद की नहीं आफद की चाई है कब रखते वरना जाने की हालत में नहीं रहेगा मेरे हाथ की चाई अच्छी नहीं लगी नहीं नहीं अच्छे है ना यह तो पागल है इसकी शकल ही ख़राब है देखो अरे इसे तो गौव की जिलेवी भी कड़ी लगती है मैं मैं फी रहा हूं ना जहां पना एक को पार मगा दो नहीं नहीं बस अब चलने का समय आ गया है अब खाना खाके चाहिए गया यह नहीं चाह बहुत है ना अब है पर्या नहीं अच्छा अच्छा तो चलते हैं अहीं तो सोच लेना डील के बारे में मिलते रहना जी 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 पान की बोटल से लेते जाओ रस्ते में काम आएगी इस जोधा सिंग ने तो हमारी जमीने हड़प करके हमारे साथ वो काम कर दिया है कि इधर पड़े तो कुआ उधर पड़े तो खाई अरे ऐसे कैसे जोधा सिंग आप लोगों की जमीने अड़ात याँ और है तो फें पें क्या शादी थी बैई ऐसी शादी हमने अपनी जिन्दगी में ने देखी खाना बैई खाने का प्रोग्राम बड़ा ही मज़ेदार था वो ठाक या मुल्ग मसालम भाई खाके मज़ा ही आगे हमें तो पटवारी जी अगर मज़े की बाते खतम हो गई हो तो जरा काम की बाते कर अब चाहे तो पेपर दिखा सकते हैं यह देखिए यह जमीन तो इनकी है तू क्यों परेशान हो रहा है अरे तेरा कुछ अपना काम है तो बता मैं करता हूं अरे इनका क्या है मैंने पता नहीं कितने किसानों की जमीन पैशे लेकर जोदा सिंग के नाम कर रखी है और आगे करूंगा समझें अरे पटवारी जी कि आगे का वादा अभी से क्यों कर रहे है आप क्या करेगा शिकायाट करेगा जिस्ट्रे कर निये कर तेरे जरसे सत्तर राते रोजी है आज तक मेरा कुछ नि बिगाड़ पाए और तू भी कुछ नि बिगाड़ पाएगा समझे यह ब देखायो बबलू ले भाई तावू देख ने पता ने कितने किसानों की जमीन पैसे लेकर जोजा शुटिंग गरा है और आगे मिलेंगे तो के होगा भाईकती सुपरस्टार बन जाएगा यह तो ना फेर तो मिल भी न पाएंगे तेरसे अरे ना ना पटवारी जी तो अपने मिलेंगे ना नहीं मिलेंगे पूरी शुटिंग वहीं कर रहाँगा तेरी अब वोई जोधा सिंग के कुट्टे ध्यान से सुन दो आप्शन है तेरे पास या तो इन किसानों की जमीन वापिस कर दे नहीं तो जोधा सिंग के साथ जेल में जाने के लिए तेयार हो जाए पटवारी एक बात और अपनी ना सही कम से कम इन की इज़त तो कर ले जानता है कौन है ये जी वो भगस साइंग सलूट मार जी सर्थ जी जी यही है परदान जी का बेटा देव मलिक जो पटवारी को धंकाने गया था आजकल काउ में बहुत फड़डा राई है गाड़े लागा इसके सामने है ही सुनाए कल तु पटवारी को धंकी देखा आया है है तुझे क्या लगता है तेरे गणे पर जमीन वापस कर देंगे हैं या पुल्या देख रहा है इसमें तिरे जैसे घणे काटके बाद यह आज तक खबर ना है भाया जी ठोक तो क्या इसे अभी बोल रहा हूं ना नहीं तो पिठोक देना मुझसे उलाज मत नहीं तो यह दुश्मनी तुझे महेंगी पड़ेगी समझ माई अच्छे गुंडे महेंगे और सस्ते की बाते नहीं करते पड़िया तेरे बाप का राजने ही चल रहा है जो जब चाहे जिसकी चाहे जमीन हड़ापलेगा हाँ बापू दो मिलट मारा हूँ अभी तेरी किस्मत अच्छी है जल्दी में हूँ फिर मिलेंगे सोचा था प्यार से कोई रस्ता निकलाएगा लेकिन अब लगता है कि मुझे मेरा ही कोई रस्ता निकालना पड़ेगा तुम लोगए हे दो को जागे देखता हूँ कि अएगा कि अंदर का रहा है तेरे अप बाप की जमीन है क्या हाँ बाप की है अपना ताम जाम लो और निकलो यहांसे हाथ मैर की सलामती चाहता है तो चुप चाप निकल ले कि अज़ता है कि अज़ता है तो आए बहरा है क्या जार निकल आजया लुटिटल बडम आजर आजर आल वो डेट प्र Glue आज आजर आजर आल आजर आजर री आजर आजर करनें कर दो खुबसे ही hybrid कुछ कmotion है कुछ को अ जर झाग कुछ वो वह झाल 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 कर दो कर दो जोदा सेंग, अपने इन कुत्तों को संभाल के रख, अरे कितनों की हड्या तुड़वाएगा तु, उस तो रख बचा के बाद के लिए, और वैसे भी मैं या लड़ने ना आया, सिर्फ समझाने आया हूँ, तो बारा अगर इन किसानों की जमीन पे आख उठा के देखाना, आखे निकाल लूँगा तेरी, और भई पटवारी, इदर आई हो, तु, इससे मदद मांगने आया है, अबे ये खुद को बचाएगा, ये तेरी मदद करेगा, जिन्हे तु साथ ले गया है ना, ये तुम्हेरे टिकाड़े बात जोड़ के गड़े, अर तु नसियत देने आया मुझे, आप लोगों को भी लगता है गुलामी की आदात हो गई है, आत निशे करो, अरे तुम्हारे इसी कमजोरी की वज़े से ये अपने आपको ताकतवर समझ रहे हैं, य जादा ओर समार्ट मदबन, शेहर में कभूतरी उड़ाता मैं, निशाने बाजी करता हूँ, दुवारा कल अगरी दिखाई ना, तो माथे पे तीसरी आख बना दूंगा तेरे, आई बात समझ में, तुझे कितनी बार संधाया रहे हैं, अतियार पे जब भी हाठ डालते हैं तो सामने बाले को खतम करने के लिए डालते हैं, देख भाई जोदा सिंग, अपने इस पिल्ले को भी समझा ले और तू भी समझ ले, ये जो समीने अड़ अपने की कुंडा कर्दी कर रहे हो ना, या तो इसे छोड़ दो, या ये काउँ छोड़ दो, वरना तोनों का जीना इस आर्म करणगा में, आर्म राम रहल भाव अभभाई साप के ब восп smży क क्वह ये कुछ लना था राथ कल न को पूरे गाऊंध को लेख आये काम सी है है आ है, आ मने तो ख़ड़ी बदमा सी, आ हमने तो ख़ली बन देगा कि फेर कभी तकलीब ना हो गई से भाई अपना तो आज कलना चाय पिणे का मनी नहीं करें क्यों भाई क्या बात हो गई भूल गया वो दिन अरे हाँ बाई जमाल घोटा क्या बात कर रहा है यार इधर ने उधर तेरा जमाल घोटा अरे कहा जा रही हो मेरी जान ओ बिजली बम कुछ तो बोल अरे कैसे बोलेगी लिपस्ते कराब हो गई न तो किसका मज़ा ही चला जाएगा तो की जी करोब आई यार जोड़ना थोड़ना सारा क्यं火 के अंवालियों के मूठ लग रही है मूठ अलगे उसी कह तो एलाज कर रहे हूं जर नजधी का नजग पिलोभी आई क्या कर रही है सारा तो छोड ला मघता है मुझ पे मा मेरी जान जरन अस्दीक का न? यह थपड बहुत महंगा पड़ेगा तुझे अच्छा, इधर आप चलो भाईया बस भाईया इधर ही रोग दो बहुत अच्छा किया जी आपने इन लफंगों के साथ में अरे, मुझे कुछ से से क्यों देख रहे हो चलो देख लो, अब इश्क किया है आपसे इश्क बाजी में इतना तो एड़्जेस कर लेंगे आप इश्क बाजी, तुम से शकल देखी है कभी आईने में? शकल? जरूरत ही नहीं पड़ी कभी चलो शकल वकल को गोली मारते हैं, सीधा पॉइंट पर आते हैं ये बता के चाय पीने कब आउं मैं? उस दिन की चाय से निकली नहीं तेरी आश्की अब तक? माई डियर, आश्की दिल से की है पेट से नहीं जो जमाल गोटे से निकल जाएगी चल, फाइनल करते हैं खुले चौक में, सब के सामने सीना ठोक के बोलता हूँ पुलिस में मतलब दुनिया भर की सारी फालतू चीज़े सीख रखी हैं तुने लेकिन प्यार करना नहीं सीखा ऐसा है कि जदा भाव वगेरा मत था और ये नखरे वगेरा मत दिखा मुझे क्योंकि न, कमी लड़कियों की मुझे भी नहीं तो नहीं के पास जाना और ये अपना I love you भी उनहीं में से किसी को दे दे अब ये दिल देव का है तो रहा चलते हैं किसी भी नड़की पे तो आ नहीं सकता लेकिन एक बात याद रख हाथ से छूटी डोर और कटी पतन इनकी ना तो कोई रा होती है ना कोई मन्जी और आज से ये डोर मैं तेरे हाथ में देता हूँ तुझे कबूल करना है तो कबूल कर वरना चोड़ दे यह सही में तुछ से प्यार करता है इतना ही प्यार करने वाला होता ना तो अकेले में बात करता जब देखो किसी ने किसी को साथ में लेकर घुमता है इतना भी नहीं पता कि कोई लड़की अपने दिल की बात सब के सामने कैसे कहेगी पर अब क्या करेगे तू और उससे क्या पता कि इस बार बात माइन में नहीं दिल पे लगी है अजया बार बोलना पड़ेगा तुम लोगों को साव सफ़ाई करने के लिए और बाकी लोग कहा है तफरी करने के लिए नहीं रखा मैंने तुम लोगों को अरे बाओ जी क्यों सुबा सुबा रेल बना रहे है वसीम की राम राम कहा रहता है तू आजकल कहा था ना तुझे के इन पाल्तू के जगडों से दूर रही हो बाओ जी अगर हम लोग इन जगडों से दूर रहेंगे तो इन गरीब किसानों की मदद कौन करेगा इन होने बहुत विश्वास के साथ आपको गाओं का प्रधान बनाया है अब मुसीबत में हम लोग इनके काम नहीं आएंगे तो कौन आएगा तो मुझे बनाया है ना मैं देख लूँगा जो करना है वो मैं करूँगा और तुझे इन गुंडों के साथ गुंडा होने की क्या जरूर थी इन कामों के लिए पढ़ाय लिखाया है क्या तुझे मैंने बाओ जी गंदे पानी से किसी की प्यास भुशती है क्या अब उपर वाले ने कुछ सोस समझ के मुझे में ये काबिलियत दियोगी न मैं तुझसे बहस नहीं करना चाहता इन लफणों को छोड़ अपने काम धंदे पर ध्यान दे और अपना सपना पूरा कर बेटा नहीं सपना नहीं जाराता हो जी क्या बोला ये कुछ नहीं वह कह रहा है कि सारा सपना पूरा कर आच अच्छा जो भी है तो बिजनौर जा और पेमेंट लेकर और शराफा से जाना जी वसीम कहां यह सारा सपना नहीं अब अब कि अब कि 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 अम्मी हां अम्मी क्या हुआ यह लेटा कब आया यह तो तीन चार दिनों से यहीं रखा हुआ है पिर मुझे बताया क्यों नहीं अरे बेटा मेरे तो दिमाग से ही उतर गया था पर तू इतना नाराज क्यों हो रही है ऐसा क्या है इसमें अम्मी यह पुलिस ट्रेनिंग का अपॉइंटमेंट लेटा है क्या अल्ला का लाग लाग शुकर है पर अम्मी करके आखरी तारीक है हमें आज ही तयारी करनी होगी तो खाना बना अबू मेरा अपॉइंटमेंट लेटा आगया है आज मैं बहुत खुश हूँ बहुत बहुत मुबारक हो बेटा बहुत मुबारक लेकिन अब मेनत और इमानदा भाईया वो पारुग ने मुझे फिर से छेड़ा उस मोबाइल चॉप वाले ने हाँ भाईया तु घर चल में आ रहा हूँ अबी ठीक है आपना ख्याल रखना बेटा जी अबी और आप दोनों भी अपना ख्याल रखेगा अपना ख्याल रखना और अमें भूल मत जाना जी अबबू चलती हूं हम एक तरी हुम्र का Indorn की तरी अभूल हमें सतन ऑ इसरे प्रूण हम लिए की एखकंright तूपराम की भाण कर रह रहे पूर रहे तूटना भोल हमे। अभी ऐ हं उकने भी सब्सक्काशowski52। और दो वाज़ों तौर रफ़िए और और दो शुखे और दो है? जनाव वह आकरम और रहमाना है कुछ पाज़ दरोई है आप से मिलना चाहते हैं असलाम अलेक। बेढ़ी है सब खेरियत? खेरियत ही है भाईजान पर हुआ ये के जाटों के दो लोगों ने हमारे एक लड़के को मार दिया फिर गर्मा गर्मी में हमारे लोगों ने उन लोगों को मार दिया इस मामले में हमारे बिरादरी के कुछ लोग भी अंदर हुए है जनाब बस कैसे भी करके भाईजान अपने लोगों को बाहर निकल भा दे इसमें हमारे बारटी का क्या पायता मीरा पूरकी सीट एकदम किलियर निकल रही है जनाब यह वोट अपनी तरफ करने का इससे बहतर मौका फिर हाथ नहीं लगेगा जनाब बिलकुल सही कह रहे है जनाब यह है हां सब अपने वाली है हां बाई जान सब अपने ही है हां हलो जी जिछान साब बढ़ाई यह कैसे याद किया जनाब एक छोटा सा काम था आपके लिए कुछ मना है क्या जनाब आपके A.S.P. साब ने हमारे कुछ आदमियों को हिरासत में ले रखा है तो आपसे दरखास है कि जल से जल उन्हें रिहा कर दे और एक गुजारिश है ये A.S.P. का कहीं और तबादला कर दीजे आप बेफिकर रही है खान साब आपका काम हो जाएगा सर एक बास समाझ में ना रही खाकी का काम खाकी करे तो ठीक है लेकिन लगता है खाकी का काम सफेद खादी कर रही है जिन लोगों को आपने रामैатов पकड़ा था उनको तो छोड़ दिया और उल्टे अफ हमारे लोगों वो परिशान कर रहे हैं। तुम मुझे कानून मा सिखाओ। पुलिस अपने तौर तरीके से काम करती है, समझे। वैसे भी तुम लोग अगर अपना भला चाहते हो, तो यहां से निकल जाओ। परना एक एको जेल भेज़ दूगा। चलो यहां से। अरे देखते हैं किस किस को जेल भेज़ोगे तुम। चलो। शही का आपने। यह तो पुलिस या दादेगिरी हैं। अब तो यह बिल्कुल नहीं चलेगे। यह तो नहीं चलेगा। परना यह लोग यह लोग बेगणाओं लोगों को परिशान करते रहेंगे। अग्तो हमें इस सिस्टम के खिलाब महा पंचायत करने ही होगी। इसके इलावा कोई रास्ता ही नहीं है। चलिए यह आसे चलिए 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 आभी चलिए। महा पंचायत हो रही है जनाब, सिर्फ जाठी नहीं, बाकी जाती के लोग भी पहुँच रहा है महा पंचायत हो रही है यानि कि भारूत का धेर इकठा हो रहा है फूख दो चिंगारी एलेक्शन से पहले ऐसा माहोल अल्ला की सौगात है हाँ लेकिन इस काम के लिए अपने आदमियों को मत लगाना जोदा सिंग को फोन करो चिंता ना करो जनाब समझ लो काम हो गया बापू, बापू, या है वो रिपोर्टर नदीम हाँ मैं करता हूँ फोन भाई करता हूँ आदा भाई जी कुछ काम था भाई जी महा पंचायत की वीडियो बना के दे मुझे अरा दस मिन्ट का काम है साथ तारिक को जाट्तों की महा पंचायत है तुझे अपने लॉंडों के साथ उसमें शामिल होना है और यह जो गया है ना सुलमान का नंदा रिपोर्टर इसे उड़ाना है और काम ऐसा होना चाहिए ऐसा लगए के जट्टों ने वार दिया ठीक है भाई जी चलो भाईयो अब पाणी सर से उपर चला गया है वोटों के लालची कुछ नेताओं के बहकावे में आकर बड़ी गर भी चड़ गई है इने अगर अब हमने इनका जवाब नहीं दिया तो यह हमें चैन से नहीं जीनी देंगे जोने जाइन का साथ दे रहे हैं वो भी कान ठोलकर सुझ ले सोते हुए जाज को छेड़ना मौत को बुलाना है अगर हमें हत्यान खा जिया है चंटी आने वाले ने तो भी याद रखेंगे ऐसी हाले में जब पुलिस पुजजर दोनों इनी का साथ दे रहें तो हमें अपना बदला स्वेम लेना होगा फून का बदला सुझ चलेंगे आए जो एक इने रगाई है इन्हें हुझी आगकर जड़ा डालो हरहत महादे हरहत महादे जेवरवरण दोजी हरहत महादे हरहत महादे अब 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 बोल अब अब आजी काम तो हो गया है लेकिन वह वह एम सिंग के बेटे देवने रिपोर्टर को मारते हुए देख लिया है एक काम करी हो फिर जब तक मैं तुझे फोन ना करूँ तो किसी को नजर मताई हो हाँ हाँ ठीक है भाई जी यह महाद पंचाट में जरूर किसी साजिश को अंजान देने वाले हैं इस बुल की जमीन और मिक्टी पर जितना हग वो जताते हैं उतना हग हमारा भी हमने भी जंग आजादी में अपना हुबाया हमने भी अंग्रेजों की लाठिया गोलिया खाई है क्या हुआ जो हमारी तादात कम है तारी गवा है जब भी खौम पर कोई बसी बताई है जब भी एमान वालों पर कोई खत्रा मन रहा है खैबी ताक्तों ने हमारी मदद की है खैबी ताक्तों ने हमारी मदद की है अगर वो सोच रही हैं कि हमें डरा देंगे हीद का जवाब पत्थर से मिलेगा गौली के जवाब में गौली मिलेगी अगर वो हमारे एक आत्मी को मारेंगे तो हम उनकी दस लाशे बिछा देंगे आयो जाटो ने महा पंचायत में हमारे बंच्छे आत्में को मार दिया है और वो इसी तरह पढ़े चले आ रहे हैं निकालो अपने कट्चे दलवार और काट डालो जित्मे काट सकते हो आप पीछे ले तेरे को दिखाई नहीं देता क्या अरे तुनाएं नहीं देरा क्या पीछे लों ट्रक्टर लपता है तो ऐसे नहीं मानेगा कर देए! मुझे आप कुछ ए सकतल Secret हिए रें। । । । । खर इफॉची नुट जुट हुआ तर तर विर ओज जुट जूए लूखुआँ.... अधना खाली थे घर गड़ा.. अधना खाली थिए, अधना खाली थे। और खाली खाली, आप से लिए पुलाना साब, आज इने काफिरों को, आज इने हम जिन्दा नहीं छोड़ेंगे, निकाले इने बहुर, ये अल्ला का दरबार है, हमें कोई खुन खराबा नहीं चाहिए, चलिए आप लोग निकली आया से, जाहिए अपने घर जाहिए, पुलिस के मताबिक स्थिती चिंता जानक बनी हुई है, और प्रशासन किसी भी हालात से निपटने के लिए तयार है, सारा का फोन है, हेलो, हलो अमी, कैसी है आप, और ये क्या हो रहा है वहाँ, मत पूछ बेटी, यहाँ पर बहुत ही बुरा हाल है, सब लोग अपने घर में चुप कर बैठे है, अमी, अबू कैसे है, तू चिंता मत कर, वो ठीक है, ओके चलू, आप अपना ख्याल रखना, खुदा हाफिस, जोधा सिंग, जतना जल्दी हो सके, हतियार पहुचा दो उनकी पस्ती में, और अगर महर ठंडा होता दिखे, तो अपने याद में लगा दो, दोनों तरप से, कल सुबा तक मीडियो और सिस्टम में हाय तवबा मत जानी चाहिए, समझे तुम? किल की बोरी तरीके से मारा है, बता, टिल्लू के फोन में यह वीडियो तो पक्का औरों के फोन में भी आई होगी, यह पक्का दंगे भढकानी की साजिश की गई है, ध्यान से देख, जो असली मडर हुआ था, वो रोड़ पे हुआ था, राइट? यह देख, यह किसी का पर अठियार पोचा दिया है, बस्ते में कोष भी बचनानी चाए है, वहुआ योरी फोटर ने चाहिए यह दुके खेंगा को गाग抗 घूळ谁िए का हुआ! अर का विए! अर का विए! अजर गाजन। कर तथर उंग करो वहाट oops कर दो झाल खूआ जाल खूआ आपको राओ कर दो कि आखकादू तुम हमारे आत्मी होकर भी इन लोगों का साथ दे रहे हो, इन लोगों को घुछ को रीज तक्लीफ है, देश को बचाना है, तिन हैवानों को खत्प करना होगा, तुम हमारे रास्ते से वर्चा वर्न न हम, अबै चोप! अगर ये लोग है तो तुम लोग कॉन हो में भुने फिकर करने वालो के हातों में आथियार future कशा कैने में लगते हैं लखिस तरह गलियो capitalist में देश की तरक्की अभनी ओर शान्ती में होती है इस तरह गली मौलियो में मार कट करने में नहीं अपना भासन बंद कर और हमारा रास्ते खटचा वरना तुम सब को काट डालूगा आज हम भी तो देखे कितनी हिम्मत है तुमारी आज तो तुमारा टंटाई काट देते हैं दोई कोई नहीं लड़ेगा जो जाके अप्रा काम केरो जो यहांसे सब्सक्राइब काट तुमारा जोनमारी जोड़ेखे के अब करें चैन्दे चल्द गौण बंद के इवान सोथाए आपने अच्व आपक जाम जोड़ेखे के जाज़ेए सलीम बबलू तुम लोग निखलो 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 एक दाम आगे मत वर्ना वर्ना खुदा के बास्ते हमें छोड़ दो बिल्टा आप लोग भुग्राइए हम लोग यहापकी मदद करने आया है मैं आप लोग हमारे साथ चलीए और सारा कले शार तौप पुलीस ट्रेलर के लिए और तक है आप हमारे साथ चलीए चलीए तुम लोगे काम करो तुम लोग ज्यान से इमको खर ले के जाओ पजा के वसीम को देख के आगा हूँ हूँ चलीए के, कंदू संबल ग.'" वारेे में सुनकरे वे बोलिये हाँ वह मुच्छा वड़ा चोदरी और से ना हम घणे पेर उठ करहा है स्याना यह सही मोगा आर को सुनकर फटका है को को कि गुण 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 अपर इसको लेकर आंदर हैं तुम भी इनके साथ के लिए चौड़ाए पार इसको आप पार इनके साथ के लिए चौड़ाए पार इसको अट आ अप छूड़ो पूबंगा इस उन्जा को काच डालूंगा छूड़ों दो क्या हो डाओ एक जुड़ों अपने ही लोगो की खिलाफ करे हो गया हो तुम लोगों के खिलाब नहीं तुम्हारी इस हैवानित के खड़ाओं में शर्मारी जी तुम्हे धर्म के लाब यासे दंदे करते हुए भागे यासे बचाँ! कोई बचाँ! कोई मेरा शॉर को बचाँ! कोई तो बचाँ! मुझाँ! इनके लोगों ने हमारे लोगों को काटाला है तुम पीश मताओ ये इनका देश नहीं है इन तो पकिस्तान दले जाना चाहिए तुम लोग खोटे को लोगों ये कहने वाले कि उन्हें रहना या काई और दाना है ये देश चितना आप लोगों का है उतना ही उन लोगों का भी है फिलीस ने इतने लोगों को छोड़ दिया और हमारे बेकुसूर भाईयों को अंदर डाल कर कुट्टे की तरा पीट रहे हैं अरे तो सिस्टम की गलती की सजा बिचारे ये वेगुना क्यों वुखते अरे जाए जाके देखिए जरा उन लोगों को जिन्हों ने याग वड़गाई है जैन की निसोर है अपने घरों में और एक आप लोगे वेवकुपों की तरा सर्कों पे मार काट कर रहे है अरे समस्या है ना तो अपनी आवाद उठाईए आवास हथियार मद उठाईए छोडिये हथियारों को तुम लोगे काम करो तुम लोग इधर देखो मैं उदर वसीम को देखता हूँ चलो एहान एहान ए भाई एहान का बच पता लगा वो कही नहीं मिल रहा निटेशन मतले है, सही सलाम अदोबाई है। मैंने भावी को बेज़ भेज़ और भेज़ गारे भावी तो नहीं हो तो पुछ नहीं होगा यान को जा के अधर देख पूँछ ताहूँ जा के अधर देख ताहूंचा जिए हन ईहां मेरें हैं ईहां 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 पर कैया एदा हुड़ा नहे ब्या रिहल लिहार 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 कर दो कर दो एक खिलाडी के रूप में मैं चाहूंगा कि हर भारतिय स्वस्थ और चुस्थ रहे तंबाकु स्वास्त्य और तंदुरुस्ति को नुकसान पहुचाता है सभी तंबाकु पदार खतरनाक और घातक है अगर आप स्वस्थ और तंदुरुस्त रहना चाहते हैं तो तंबाकु से दूर रहे मैं रहता हूँ आपको भी रहना चाहिए आईए तंबाकु के सामने दीबार बन कर खड़े हो आप बिलकुल चिंता मत किरुखें कीजिए पुटाल जी निकालो इन गद्दारों को बाहर आज इने हम छोड़ेंगे नहीं इन लोगों ने हमारे लोगों को काचर मूली की तरक काटा है और आपने इन अपने घर में पना दे रखी है निकालो बाहर पर मैंने अपने होश नहीं खोई है पर ये पागलपन क्यों अरे जिन लोगों ने दंगा फसाद शुरू किया वो हिंदू मुस्लिम की शकल में गुंडे थे बदमाश थे उनका ना कोई धरम ना इमान ना इंसानियत अरे कल तक जिनके साथ उठते बैठते थे हस्ते खेलते थे आज ऐसा क्या हो गया कि हम एक दूसरे को मारने पर उतारू हो गए क्यों भूल जाते हो के इसी याग की आज में कुछ नेता अपनी रोटिया से एक रहे होंगे और हम एक दूसरे से नजर मिलाते हुए भी शर्माएंगे क्या है प्रिशासन ने अभीता कर्फियों में कोई धील नहीं लिया है जगे जगे पर सुरक्षा कर्फियों और पुलिस को चैनाथ किया गया है करे की भी तो कैसे वाखी जुदा सेंग जी आपका काम तारिफ है काविल है आप जैसी दबंग शक्षियत की तो पार्टी को हमेशा जरूरत रहती है अरे इलेक्शन का पूरा दारो मदार आप जैसे लोगों के कंधों पर तो है पर एक दिक्कत है कि हमारे कुछ आद्मियों को पुलिस ने गिरिफतार कर रखा है उन्हें आप बाहर निकलवाओं आप चिंता ना करे अरे मेडिया वालों के लिए और आवाम के लिए कुछ लोगों को गिरिफतार्दों करना ही पड़ता है कुछ लोग ऐसे हैं जिना हमारी करतुत्तों की भनग लग कई है वो आप हम पे छोड़िये आप सिर्फ नाम बताइए एंकांटर ही करवा देते हैं क्यों कहां साब हम बिलकुल सही बात है उसको मार के किसी को क्या मिला है सब खत्म हो गया देवाई सब खत्म हो गया कर दान जी हम आपके बेटे को किरफतार कने आया है क्यों क्या किया मेरे बेटे ने दंगा भड़काया उसने आपको पता है कितने मासुमों की जाने कहीं है है हमर पास सबूत है और गवा भी तीन साल तक जमानत ना मिलेगी उसको अच्छी तरह से वाकिफ है हम कि कैसे हैं आपके गवा और कैसे हैं सबूत तुम कोड़ो मैं वो हूँ जिसकी जिन्दगी उस खुदा के बंदे ने बचाई है जिसे आप गिरफतार करने आए है जिन्दगी बचे गई है तो इसका फायदा उठा लो यहां बीज में पढ़कर क्यों फिर से जान दाव पे लगा रहे हो हैं पड़ो हमें अपने टूडी करने दो द्यूटी जब द्यूटी निभानी थी तो आप खमोशी से तमाचा देखते रहें लोगों के घर जल रहे थे मासूमों को मरा जा रहा था और ओर जुल्म ढाया जा रहा था कहा गई थी उस वक्त आपकी ड्यूटी माफ कीजी जनाब दंगाईयों से बड़े गुनागार आ अरे परधान जी यह फालतू का ड्रामा सुने नहीं आओं मैं आखरी बार ताकीद कर रहा हूं आपको हमारे रास्तों से हट जाओ खुदा के लिए आपने क्यों यहां से यही तो राठोर चाहता है दरोगा साहब कुछ तो वफादारी करो इस वर्दी की और जाके ग्रिफ परतार कीजिए उस जोद्दा सिंग को जिसने आपको नपुन्सक बना रखा है वफादारी कुट्थों की अमानत होती है तारोगा राठोड कुट्था नहीं है आखरी बार ताकीद कर रहा हूं आपको हमारे रास्ते से हड़ जाओ वरना कर्फ्यू में अभी ढील दी गई है औरी तरह से खतम नहीं हुआ है देव समझने की कोशिच कर भाई राठोड तुझे फसाना चाहता है लेकिन अगर हम लोग यहां से इस समय भागे तो कानून की नजरों में हमेशा के लिए मुझरिम बन जाएंगे देव जोश से नहीं होच से कामले भाई तुम दोनों न क्रशणिन में उह में लोग चाहता है यह कहां ले आए दू इस वक्त इससे सही जगा नहीं मिलेगी चल अंदर चल ठीक है तो यह है तेरी सबसे अच्छी जगा इसको साफ कौन करेगा बबलू टेंशन मत लेया रामुका का है ना हाँ वो किदे रहे तू है ना चाहल आजाए राम राम शरकार बहुत खुछ हो रहा होगा तू अच्छा घासा मौका खो दिया ना तूने खाप देखता है कमिस्नर बनने के और कर्टूते करता है ऐसी कहीं ऐसा तो ना के तू चोधा सिंग की जुत्ती सुंगते सुंगते यह खाकी सुंगने लगा कैसा जुलूम कर रहे हो सरकार अब खाकी सुंगने की बात कर रहे हो अरे जब से आपका दियावा चस्मा चड़ा रख है मैं तो भूल जुकाओ खाकी के होए है वहाँ पूरा का पूरा गाउं एक होगए तो गौंवाले आगे थे तो गौंवाला बन गया था उनके साथ कुछ कर लिया होता गोली चला देता दो चार को भिछा लेता गल्ती हो गई सरकार माफ कर दीजे माफी के लिए तो बड़े लंगर खोल रखके है जो तू गल्ती करेगा और हम माफ कर देंगे क्या बताऊं सनी भाईया एक तो मीडिया उपर से गौवर्मेंट का प्रेशर बढ़ता जा रहा है और माहूल भी पहले से जाधा गरम हो गया तो तू गरम हो जटता तेरे बजम्मे माग लग जटती वे लोंड़ा वहां से भाग गये थे तो उनका पिछा करता बाहर से पक जावे वा काटना भूल जावे अब तो हमें कुछ करना पड़ेगा बाप्पू अगर हमें ही सब कुछ करना है तो इसे क्यों पाल रखा हमने मुझे तो पस इंतजार है तुझे टिकट मिलने वाली है इसलिए दात के निच्चे तिनका दबाके बैठे वरना उस लोंडे की जब तक तेरवी कर चुको आता मैं इस बार ऐसी मजबूत फाइल बनाती है जमानत तक न हो सकी इससा लेकिए ये जमानत का लोलीपॉप हमें मद्देर आठोर आप बेफिकर रहो सनी भईया इस बार उसके दोस्ति मुझे उस तक पहुचावेंगे और अब की बार अगर को पुदा सिंग तेरे साथ क्या करेगा कोई दिक्कद ना है सरकार कोई दिक्कद ना तमाम कोशिशों के बाद भी इंस्पेक्टर आठोर देव को पकड़ने में नाकाम्याब रहा करप्ट सिस्टम ने कानून की नजर में एक रेंज शूटर को हत्यारा बना दिया गरीब हो लहों को इंसाव दिलाने के मकसद से देव एक गुमनाम संगठन बनाने में चुट गिया उसके निशाने पर थे वो सफेद पोश जिनके दामन सैक्रों गुणाहों से रगय हुए थे लेकिन कानून की नजर में वो बेदाग थे किसी को भनक तक नहीं लगे और इंसानी लहो की तिजारत करने वाले जोधा और आलम खान जैसे हैवानों के काले धन्दे चौपट होने लगे पाप की कमाई से करुणों का काला धन जमा करने वाले पापियों को देव और उसके साथ्यों ने अपना निशाना बनाया और इस तरह देव और उसके दोस्त एक गुन्नाम ग्रह के रूप में छाग है सुना है दंगो में जिन लोगों के नाम आये हैं कुछ सरपिरे लॉड़े उनको ठिकाने लगा रहे हैं और वैसे भी हम बिना सेकुर्टी के जा रहे हैं अरे हम लोग जहां जा रहे हैं वहां सेकुर्टी के कोई जरूरत ही नहीं है अरे जैन साब ने जहां पार्टी रखी है वहां हमारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता अबे लंगले गड़िया भढ़त देखता नहीं है क्या रेइज़ पर एकार रहे खुटो खुरो जगे लागे खुट को जिल कि जो खुटो छोड़ा खुटो जो आकर हुटो है जेए हुटो कि जो जय खुटो जय को बाता है मैं चाल जीदा अरे सुष्ट और भाई अरे बंद कर भाई तुझे नहीं इसे बोड़ा अरे तुझे बागल हो गया गया अरे जानते नहीं तुम लोग अच्छा नहीं कर रहे हो नेता जी हमें क्या मीडिय वाला समझाय क्या कुछ भी बोलोगे और मान लेंगे हमारे नेता जी को सरकारी खर्चे पे हेलिकॉप्टर पे घुमने का बड़ा शौक है जरा पेट्रोल लाओ और डालो इनके इंजन में पेट्रोल नहीं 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 मुझे माप कर दो इसा मत करो इसा मत करो इसा मुझे जाने था मुझे माप करो इसा मुझे है मुझे कुछ मत करें सब बताता हूं सब बताता हूं मैं वैं सारी इंफॉर्मेशन देने के लिए तयार हूं बासर देने के बाद छोड़ दोगे ना मुझे नेता जी आपका भाशन पसंद आया तो जरूर छोड़ देंगे ज्यानेश्वत तिवारी और आलम खान के कहने पर दंगे भड़काने का काम किया है और इसमें हमारा साथ जोधा सिंग उनका बेटा सनी और इंस्पेक्टर राठोड ने दिया है जोधा सिंग ने महा पंचायत में दंगा भड़काने के लिए मुस्लिम रिपोर्टर की हत्या करवाई थी और इस काम में हम तीनों भी शामिल थे आलम खान, रह्मान और जोधा सिंग राठोड के जरीए तुम और तुम्हारे दोस्तों का एंकाउंटर करवाना चाहते थे मैं कै सोच रहूं भाई अपने पापा से बात करता हूँ एड़ोकेट है, कोई न कोई जुगा निकाल लेंगे वो ठीक है पर मुझे क्या लगता है कि राठोर इतनी आसानी से छोड़ेगा नि भाई सही बुल रहा है यार, राठोर की नजर हम पे पढ़ चुगे, पता नहीं साड़ा की करेगा क्या है न, ऐसे कानून से लड़ना इतना असान नहीं होता है, इसके लिए प्रॉपर प्रानिंग की ज़रुत होती है और उसके लिए टाइम भी लगता है और मुझे ऐसा लगता है कि तब तक सरकार को ये ऐसा ओफिसर ज़रूर ढून लेगी जो सरकार के नमक का कर्द सरकार को यादा करेगा अमी क्या देख रही हो अमी? देख रही हूँ, जैसे जननत मेरे सामने खाकी वर्दी पहन कर खड़ी हो गई है ओ अमी अमी, अबू कहा है? वो नमाज पढ़ रही है आखिर अफसर बली गई, मुभारक हो जानती हो, पूरे खांदान में तुप पहली पुलिस वाली हो कितना फक्र की बात है जी हाँ अब तुम यही रहोगी न? नहीं अबू, मुझे गावर्मेंट की तरफ से क्वार्टर मिला है अब हम सब वही रहेंगे हाँ, हाँ, अब वही रहेंगे ये जगा महफूज नहीं है पर ये सब हुआ कैसे? ये सब दंगों की सौगाते हैं, बेटी अर्रा का शुक्र है कि प्रधान भीम सिंग का बेटा देव खुदा का फरिष्टा बनकर रहें वक्त पर पहुँच गया हाँ, बेटी और अपनी जहान की परवा किये बिना उसने हमारी हफाज़त की वरना आज हम जिन्दा नहीं होते बेस अम्मी और उसका सिला उसको ये मिला कि पुलीस वाले और जोधा सिंग उसकी जिन्दगी को जहनुब बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ रहे बेटा, अगर हो सके तो उसकी मदद करना आप फिक्र मत कीजी अबबू मैं उसे कुछ होने नहीं दूँगी नमस्ते ताउ जी नमस्ते मेरा नाम सारा खां है रफिक खान की बेटी हूँ अच्छा अच्छा रफिक भाई आओ आओ बैठो उन्होंने बताया था तुमारे बारे में कि बेटी पुलिस अफसर बनने गई है बड़ी खुशी हुई सुनके जी हाँ आपकी दूआ से बन गई ओफिसर इसी डिस्ट्रिक की एसपी बन कर आए हूँ बढ़ाई हो बेटी पर ये मत बोल कि हमारे दूआ से बनी है क्योंकि अगर हमारी दूआ में इतना असर होता तो आज मेरा बेटा बेट पसूर होतो है भी मुझरिमों की तरह चुपता ना फिरता पता नहीं बेटा जोदा सिंग मेरे बेटे से किस जनम की दुश्मनी निकाल रहा है आप विक्र मत कीजी सब ठीक हो जाएगा आपको तो पता होगा कि देव कहां है नहीं हम तो उसके शकल देखने के लिए भी दरस गए क्योंकि मिलने के तो पुलिस ने सारे रास्ते ही बंद कर रखे है दंगे बढ़काने से लेकर लूट टकैती यहां तक की हवलदार की हत्यागारों भी मेरे बेटे पर लगा रखा है अब पता नहीं किसमत में कब मिलना लखाया उसे आप मायूस मत होए मैं जल्द से जल्द देव को सही सलामत घर वापस लेकर आऊंगी चलती हूँ अरे बेटा रुको चाही तो पीते जाओ फिर कभी चलती हूँ ये दंगे की फाइल है जी मेडम क्या है ये ये एक ही दिन में चार-चार जगर देव मलिक की कंप्लेंट क्यों है मेडम उपर से ओडर था उपर से ओडर था तो कुछ भी करोगे किसी भी बेकसूर को अरेस्ट कर लोगे इतना बड़ा दंगा हो गया उसके लिए तो कुछ नहीं कर पाए यही है आप लोगों की ड्यूटी अब आगे क्या करना है मैं देखेंगी ऐलो भाध निख्लोग झालो बाध निखलो फॉपववववववववववव म्या enorm जान !! नए भाई जी वो नए SPI ना उसना नागम दम करक्या आए मैं तो अप डुडी हूँ जी बिमारी का बाहन करके अच्छा हह आप जरा समाल कि रहना अच्छा ऑच जी रख राम राम भाई जी कौने तो प्रहु आप्ट आर्व तु प्रहुड प्रहु अच्छा मेडम जी ये सरकार ने फोन आपको काय के लिए दिया हुआ है जन्ता की प्रॉब्लम सुनने के लिए पर आपने तो मेरा फोल उठाया ही जी मैं जन्ता की रक्षक हूँ जन्ता की बातें सुनती हूँ तुम जैसे गुंडों की बक्वास नहीं मेडम जी आप यहाँ नहीं हो जानती हूँ आप मुझे जान जाओ गया इस्ता इस्ता मैं ये भी जानती हूँ तुम फोन क्यूं कर रहे थे यहां क्यूं आए हो मैं सब जानती हूँ तुम्हारा सारा काला चिठा मेरे पास है तुम्हें 24 घंटे का वक देती हूँ थोड़ा सबर कर लेती हूँ लगता है नौकरी अजन नहीं आई आपको ऐसे भौकता है जैसे मेरी नौकरी इसके हाथ की जागीर है जैसे मुझे भीक में मिली हो अगर ये 24 सेकंड के अंदर यहां से नहीं जाता तुले जाकर अंदर ठोक दो चल बापू अच्छा मेडम जी अमे दो ऐसे भी बहुत जल्दी है हलो कहां है वो लोग जंगल वाले रोट पे उरान अश्यों मंदीर वहा ओके तुम लोग तैयार रहो मैं पहुँच रही हूँ जी बबलू तुम लोग यह थैन रखो खुछ भीयो तो बताओ मुझे ठीक है आता हूँ अरे बबलू समाल के अरे यह लेके जाना यार काम आएगा इधर कहां जोड़त है यार इसकी हां अलर्ट हाँ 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 जब तक मैं नहीं बोलती तब तक सामने मत आना ठीक है परना वो लोग भाग चाहें कैसा है तू अच्छा हूँ भईया अच्छा सुन कुछ पैसे लायों सम्हाल के रहें ज़रुद पड़े तो और मांग लेना अठीक है अठीक है पहले तुझा जी विए अभी ये कौन है अरे इतने वीराने में अकेली लड़की अभी प्राचीन मंदिर है यार यहां पूजा करने से मन्नते पूरी होती है तो आयो कोई अपनी मन्नते पूरी कराने के लिए अच्छा ऐसा करो तुम लोग इदर नजर रखो मैं उधर देखते हूं हाँ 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 आप प्रुम ढप खाल जस्वान प्रुम कर दो कर दो कर दो कर दो का नेनर का आए, म सबीन और खु吸 उन्पर स्टूँ जी है कि के आए, करें तक एँ जहिनंगी बहुंगी, मोड़् म का चरिए भाकराव। मॉइडें जास जette मन chlorा में गहते हैं जब सुना खॉचचचचचचच्चचचचचचचचचचचच्चचचे,। सारप? देव, तुम? देव मुझे नहीं पता था के तुम हो नहीं सारा, मुझे कुछ नहीं होगा तुम गैंग्स्टर कैसे बन गए? बना नहीं, बना दिया गया देव मुझे पर भरुसा रखो अपने आपको सरेंडर कर दो मैं वादा करती हूँ तुम से तुम्हारी साथ जो नाइंसाफ ही हुई है मैं उसका इंसाफ करूंगी इंसाफ दिलाना तो जाके उनको दिलाओ जो इस दंगे का शिखार हुए है वो भयानक मंजर आज भी मेरी आखों के सामने आ जाता है जहां प्लानिंग एक आदमी करता है और जाने हजारों बेगुनाओं के चली जाती है इन गुनेगारों का ना तो कोई धरम होता है और ना कोई मजभ नहीं देव मेरी बात सुनो नहीं सारा मुझे चलना होगा सर रुकिये क्यों मैडम ने मना किया है तुमारी मैडम अब को समस्तिक है राठोल है मरे नाम राठोल जयदा चमक मार रही है उसने उतनी ड्यूटी ने की जुद्रे मैंने इंकाउंडर किये अड़े देव रुको कहा जा रहे हो अगर किस मत में हुआ तो फिर मिलेंगे देव रुक जाओ प्लीज अब मैंने रू सकता रुक जाओ देव पहली गोली फर्स के लिए चलानी पड़ी थी दूसरी मजबूरी में चलानी पड़ेगी जरूर चलाना सारा लेकिन इस पार गोली सीने पे चलाना तुम्हारे प्रमोशन के लिए काम आएगी देव बिल्ली की मौसी कब तक खैर मुनावेगी अब देख तपड का अंजम ऑप अप पर चल्ट चल्ट जटी वेट खरीद चल्ट पर सारा खान यह सब क्या हो रहा है हमने आपको यहां पर लॉइन ओर समालने की रिस्पॉंसिबिलिटी दी थी मगर आप क्या कर रही हैं और यह अन्प्रेंड आपरेशन आपके इस ओपरेशन की वज़े से हमारे एक जांबा सिपाई की जान चली गई है हाथ हाए मुझरिम को आपने छोड़ दिया जिस पर तीन नेताओं के अपरण का मुकदमा है सर ओफिसर की जान इसलिए गई क्योंकि इसने मेरा ओडर फॉलो नहीं किया था मैं तुम्हारी बात को तब अगरी कर लेता अगर तुमने असली मुझरिम को सलाखों के पीछे बंद कर दिया होता तुम्हारा ये इनडिसिब्लिन बहेवियर और लापरवाई की वज़े से मैं तुम्हें सस्पेंट कर रहा हूँ पर सर यू में लीव यार देव सारा को सस्पेंट कर दिया है यार क्या क्या बात कर रहा है यार ये देख न्यूज में आ रहा है सारा के साथ ये बिल्कुल भी अच्छे निवा यार वो हमारी वज़े से सस्पेंट हुई है अब सारा से मिलना ज़रूर ही है जोदा सिंग ने महां पंचायत में दंगा भलकाने के लिए मुस्लिम इंपूर्ण के उत्या करवाई थी देखा ये होता है तुम्हारे सिस्टम में राजनिती के नाम पे आन नया करने वालों को जड़ से उखाड़ने का फैसला किया है हमने ये बदले की बात नहीं है बलके एक आंदोलन है तुम जानती हो बॉर्डर से आने वाले आतंगवादियों से भी जादा खतरना के ये नेता लोग कभी-कभी नयाय के लिए भी हत्यार उठाने पड़ते हैं खुनी लुटेरों को माफी मिलती है इसलिए देश उन जैसे लोगों से भरा हुआ है ऐसा तुम लोगों को लगता है तुम सब कानून पर भरोसा रखो मैं एतनी चल्दी हार मानने वाली नहीं हूँ तुम ये विडियो मुझे दे दो फिर देखो मैं क्या करते हूं फिर से रॉंक ट्रेक पे जा रहे हो तुम बिना पावर और पोधीशिन की तुम्हारी सुनेगा कौन और अगर सुन भी लिया तो दो दिन के अंदर-अंदर ये लोग जमानत पे भार आ जाएंगे सबसे पहले तुम्हारी री जॉइनिंग के बारे में कुछ सोचना पड़ेगा इतनी चल्दी ये सब होगा कैसे देव? इतनी महबब तो की है ना तुमसे तुम मुझ पर बरोसा रखो तुम सिर्फ मेरे दिमाग से चलो सब ठीक हो जाएगा तुम ये पेंड्राइव लो इसके अंदर सब कुछ है पर मैं तुम्हें कानून हाथ में नहीं लेने दे सकती देव कौन कम वक्त कानून को हाथ में लेना चाहता है ऐसे गुनेगारों को सदा देके हम कानून की मदद कर रहे है और ये बात तुम भी जानती हो हमें पता है तुम्हारा निशाना अभी भी पक्का है भाई, मैंने क्या क्या है वो ही तो जानना है चल ये जो बताएगा उससे कहीं जानते हैं और जो इससे पता करना है वो इतनी असानी से नहीं बताएगा हड़ी बसली तोड़ देते हैं मौस से बतर जिम्दी बना देंगे इसकी तब तो ये बताएगा यही तो मैं करना नहीं चाहता, जब तक जोदा सिंग और आलम खान जैसी गंदगी समाज में मौजूद हैं, ऐसे मच्छर तो पैदा होते रहेंगे, इन्हें मारने से कुछ नहीं बदलने वाला, हाँ लेकिन ये जरिया ज़रूर बनेगा, गंदगी साफ करने का. हलो, आदाब जनाब, आदाब, कौन, अजी नाम में क्या रखा है, और वैसे भी हमारे मुझफर नगर में, नाम से ज़ादा काम इंपोर्टेंट होता है, कौन से का, ये सही बात मुछी आपने, सुनाया हली में, स्पी सारा खान को सस्पेंट कर दिया गया है, और इसके पीछ काफी लोगों का हाथ था, मैं चाहता हूँ कि आप उसको दुबारा पॉइंट कर दीजे, देखिए, ये सब मेरे हाथ में नहीं है, मैं ये नहीं कर सकता, अचा, ठीक है, वैसे आप एक बात बताएए, कि जब आप किसी को सस्पेंट करा सकते हैं, तो सेरिय अपॉइंट कर नहीं करा सकते, खेर छोड़िए ये सब बातों को, आपके लिए एक डीवीडी भीचवाईए, कौन सी डीवीडी, वो तो आप ही देखिएगा, सोचेगा और फिर डीसीजन लीजेगा, क्यूंकि मैं दुबारा कॉल नहीं करूँगा, कुछ दिनों पहले विवादों में घीरी सारा खान को वापस से न्यूक्त कर दिया गया है, स्पी सारा खान के हिसाब से उनके पास कुछ ऐसे सुबूत हैं, जो मीडिया में आने पर फरकभ मत सकता है, स्पी सारा खान के मताबिक इन डंगों में बड़े बड़े राजमेताओं और अधिकालों का भी हाथ हो सकता है, मैं आप लोगों को कोई लेक्चर नहीं देना चाहती हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि उसका आप पर कोई खास असर पढ़ने वाला नहीं है, पर मैं आप सब को एक वार्णिंग जरूर देना चाहूँगी, कि जब तक वर्दी में हो, तब तक वर्दी के होकर रहो, पुलिस से बड़ी कोई ताकत नहीं है, उन्हें ना किसी पॉलिटिशन की जूती चाटने की जरूरत है, और ना किसी माफिया से डरने की, मैं बस आप लोगों से इतना चाहती हूँ, कि कोई भी शरीफ इंसान, पुलिस स्टेशन आने से ना डरे, अरे, आप खामखा डर रहे हैं, हम जैसे बदनाम लोगों की राजनीती में हमेशा डिमांड रहती है, समझें आप? आप लोगों को जितनी राजनीती खेलनी थी, खेल ली, अब बची राजनीती जेल में बैट कर खेलना, अरेस्ट करो इन लोगों को! इस लिदे बट लोगों के सब्सें बड़े कबर आपको बता दें, सारा खान ने तीनों नेताओं पर सामिल होनेक मत अब employाब भू हैं, अब देखना यहे, इन दों में कौन कौन से और्नेताश शामिल है! एस पे सारा खान को जोधा सिंग और सनी के खलाब सुबूत मिले हैं अब हमें उनकी कोई जरूरत नहीं है उनकी गरफतारी कभी भी हो सकती है उनसे दूरी बनाये रखने में अकलमंदी है नहीं तो वो हमें भी लेव डूबेंगे त्रिपाटी जी आपने अपने पार्टी की तरफ से जोधा सिंग के बेटे सनी को उसी के खेतर से सीट देने का वादा किया है पुद्वादे का क्या होगा वो हमारी मजबूरी थी इस छेतर के लोग जोधा सिंग और उसके बेटे पर बहुत गुस्सा है ऐसे हालात में ऐसे लोगों को सीट देते हैं तो पार्टी को बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ेगा देखिए सनी का जीतना नमों किन है मा कैसी है तू कहां चला गया था तू कितनी चिंता हो रही थी तेरी तुझे तेरी मा की कभी याद नहीं आती थी क्या बस कर मा आ गया ना मैं अच्छा ये बता बाउजी की तवेट कैसी है अब कमरे में चल मिल ले उनसे अब कैसी तवेट है आपकी क्या करेगा जानके मेरी तो अपनी बता बाउजी मैं जानता हूं के आप उससे नराज हैं लेकिन मेरा कोई गलत इरादा नहीं था मैं तो वहाँ उन लोगों की मदद करने गया था और ये बात आप भी जानते हैं उन लोगों ने मुझे फाल तुमें फसा दिया मैंने सोचा था एक दिन तू नैशनल चैंपिन बनके मेरा सपना पुरा करेगा लेकिन सपना सपना ही रह गया बाओ जी मैं आपकी सारी बाते समझ रहा हूं लेकिन जिस रस्ते पर मैं चल पड़ा हूं महां से मेरा पीछे मुझना बहुत मुश्किल है मेरे कुछ काम अधुरे रह गए है उन्हें पूरा करते ही मैं आप दोनों के पास वापिस आजाओंगा तब तक आप अपनी तबेत का ध्यान रखें अच्छा मा नहीं जाने दूंगी तुमे मैं नहीं जाने दूंगी इसे नहीं सावित्री जाने देशे रोक मत मुझे पूरा भरोसा अपने बेटे पे यह कोई गलत काम नहीं करेगा ध्यान रख अपना पाल अच्छा झाल बोलो जोदा सिंग, क्या बात है? कोई बात नहीं है, बस खबर मिली थी के इस बार आप इलेक्शन में सनी को ठीकट नहीं दे रहे हैं तुम बात समझ नहीं रहे हो, जोदा सिंग हाला तब पहले जैसे नहीं रहे तुम दोनों की कभी भी गिरिफतारी हो सकती है गिरिफतारी? जोदा सिंग की? आप भूल रहे हैं, नेता जी आपके कैने से हमने दंगे फेलाएं और ये बात पुलिस और जंता दौनों को पता चल जाए फिर आप भी बच नहीं सकते तो तुम हमें धमका रहे हो? आजी ना ना, मैं तो बस ये कह रहा था के राजनिती में अगर हमारे जैसों को लेके आगबे चलोगे तो आखिर तक साथ निवाना पड़ेगा एक बात कान खोल कर सुन लो जोदा सें तुम मेरा कुछ नहीं विगार सकते पता है क्यों? क्योंकि हम एक नेता है और तुम एक गुंडे हो हम चाहे कुछ भी करें जंता हमेशा अपना समर्थन नेता को ही देती है और यही जंता मौका आने पर तुम्हारे जैसे गुंडे को सड़क के बीचों बीच कुट्टे की तरह दोडा दोडा कर मार देगी आज के बाद ना हम तुम्हें जानते हैं ना तुम हमें अच्छा बिट्टू अब क्या है? कुछ नहीं आज के बाद हम कभी मिलेंगे नहीं ना हाँ ठीक है इंपोर्टेड है मक्कन जैसे चलती है ठीक है पैसे लाए हो हाँ लायो ना यह लो हाँ अरे पैसे दियें समान तो दो रफ्टू हाँ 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 देव कहा है नहीं बताओंगा बतादे नहीं बताओंगा अच्छा हाँ सलीम निकला निकला नहीं आप निकलेगा उपर सलीम तुझे समझाया था पहले माना नहीं सनी सनी अगर तुने कुछ सनी पटका दे बबलू अरिजो यह फिरेड़ा है यह विसे कर दो में घादेगे हैं कि आई यह शिकर मत अरेगे अथो कर दो छैजाया है कि अजार आदा पूत जादे पाईब byłक तुझे अजँए नहीं है कि अभलोड़ तुझे inव है रख प्शीम्ने टॉस्अ दॉसे जतार। में पड़ केली हैं केलोनों से! में पड़ केली हैं! में पड़ केली हैं! कि तुम्हें अलग से बोलना बढ़ेगा क्या एको इसे अब चल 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 तेरी भी तो परात निकालिया आज क्या हाँ अज पॉस बाई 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 रुको यह लुश्ट इसके दम पर शेर वन रहा है तू अच्छा यह यह लुटे मैं भुटे थन जी जी परवा फी पर जो भी आचा श्साट आब हुटा क्यों आई एार फिरा भर आफ एड़्ेटर को भुटर को धिए आप धे विंदा परेवा लो अन दो दो फिले है आप बेर आप Lenin जी जुटे आफ एंगा इब ख वो जी को भी एड़न टाव महें बाड़ा मीज कर फिक दिए चस ऑड़ार खेत विने भौस पहाव यै उर आख यह एक आयार जो धासिंग जब भी बंदोग उठाता है तो सामने वाले की जान लेता है पर आज तुझे बंदोग से न वारूँगा तुझे ऐसी मौत दूँगा के तुम मरने के लिए तरसेगा सनी अब अप्पू मर क्या लेको हमसरी के लिए मत बंदोर के लिएरा कुझे है तुम में के तुम आगा में पलाँपू प्रेंस कुन्यों प्रेंस कुन और टूर्व भुदियों जानतों साले, ने, हमारे यहां एक कहवत है, जाट मरा तब जानियों, जब तेरवा हो जा, गौम ऐसे भीम सिंग की अउलाद कहते हैं, साले, यह तो किसी, नौ मर्द की अउलाद है, साला, एक मरक्र क्या साला, पठा गया साला, इंदना महँनानो, हजूलाद क्रांए, साथ दोड़ियता, साले, साले, साथ आस पीछा का खुछा, जा मरक्र की अजिए के शे खुछा और यह, का बैड़िक सी अउल्या दोपके श्क्राओी, चानला मेरे बब भाप कुझा रा मार Sonny मार Sonny गण नीचे कर नहीं तो मैं गोली चला दूंगी आखरी बार बोल एूँ गण नीचे कर Sonny मार तेरा कुशनी भिगाड सकती है Sonny गण नीचे कर मार Sonny आखरी बार बोल रहे हो गन नीचे कर सनी मार बापो बापो देव देव ये मुझ से क्या हो गया अब जो होना था वो तो हो गया सारा तुम्हें कुछ नहीं होगा कॉल दा अम्बिलेंस जब जब गांधी और भगत सिंग के बलिदानों को छिंजोडों गे तब तब देव जैसे युवा जन लेते रहेंगे जो समाज में फैली बुराईयों के खिलाफ जंग लड़ते रहेंगे वक्त और सियासत उन्हें मुझरिम बना देती है आज हमें ये महसूस नहीं है दर्द किसी की यादों का क्यों आज भी हम खामोश खड़े हैं देखने खेल दंगों का इंसानियत को मार कर धर्म को बढ़ाने चले हैं हम पर ना देखा उन आखों को जिनकी पलकों पर चाय गम फिर क्यों नफरत की आग में जुलसते हिंदू और मुसल्मान है कौन सी वो ताकत वाले लोग जो भटका कर दंगे करवाते हैं खामोश नहीं है हिंदूस्तान अब एलान ये हम करते हैं सारे जहां से अच्छा हिंदूस्तान हमारा सारे जहां से अच्छा हिंदूस्तान हमारा झाल झाल झाल